हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं CID focus on high sony entertainment television bar मैंने सुना तु कह रहा था कि DCP चित्रोले मेरे सामने कुछ नहीं है बत होशार समझते हैं आपको मैंसे सरूर वोशार तो मैं हूँ अच्या सुना तुमने हाँ जाई होशार आप है तो सही सार वर मेरे से जादे होशार नहीं हो सकता है एक रोल में CIDRoyu सर एक रोलिव मैज सोमी अधर नहीं दोलकर सर आपको और भी क्या नामों से बुछाजता है मालू मैं आपको अच्छा किस नाम से बुलाते है सर抗़ हो जाएगा कौने डों पंगा बताओ सर पंगा हो जाएगा मैं सामने हो तो चित्रोले, नहीं तो... खडूस! खडूस? नहीं, यह एक नाम है आपका. और? सर, जाने दीजिए ना, बुरा लगेगा आपको, सर. बुरा तो अब लग गया है, आप तो मैं जान कहे रहाँगा, बताओ. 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 यह के सर, अगर आप जानना ही चाते दो, यह लिजिए. DCP पनोती, अकल का दुष्मन, पहिला माला खाली, अच्ची हुई बिर्यानी, तिमाग का दही, बद्बुदार सॉक्स. और कुछ बचा? एक है. बोल थो वह भी, पेट में तबाके क्यों रखाया? जानी दोना, सर. आपका डिल टूट जायाएगा, सर. छूडिये ना. टूटने दो, चूर-चूर हो गया, पहलेसी. बस एक है. गेंडे की खाल. किसने रखाये नाम? जानी दोना, सर. यह. जानुनके, आप गेंडे की खाल हो. जो भूल नहीं सर. बोल? हाँ है, आप गेंडे की खाल ही. अब जड़ा दीजे मुझको फाल्सी बत. और आप गेंडे की खाल इसलिए है, क्योंकि किसी बात का आपश्य पर नहीं होता है. हाँ गेंडे की खाल बिल्बला रही है चल तेरे सेक सवाल पुछता हूं देखता हूं तेरे घुट्टन में कितने अक्कल है पुछी सारूंखे जाने दे बज जाएगा पुछी आपुछी आपुछी अचा सुन एक शाम को एक एरपोर्ट से साथ किलोमेटर दूर एक आदमी कितने हजार फीट से गिरा यह मालम में मगर उसके शरीर की 110 हडियां टूटने कितने होती हमारे शरीर में हडिया दोसोचे है दोसोचे को छे है बुछा रहे हैं कहाता सर्थ लाश की जयब में से एक टिकेट मिलता है एक एरलाइन का टिकेट लगता है वो किसी प्लेन में बैठा वा था कौन सी एरलाइन थी ज़ा है आणसर चीह है एसे नहीं बताऊंगा उस वक्त आस्मान में दस बारा प्लेन थे वहां पे अलग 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 एरलाइन्स के लेकिन टिकेट तो एक एरलाइन्स का था ना पाई साफ जितने भी प्लेन उस तायम असमान में थे उन सबने बोला उनका एक भी पैसेंजर गाइब नहीं था किसी ने बे दर्वाजा नहीं खुला कोई भी प्लेन से नहीं कुदा है कोई दर्वाजे को हाग भी लगा तो हंगा म हो जाता है एंह तो फेर तो फिर सालों के साथ ये गेंडे के खाल वाला आदमी ये पुछ रहा है एसी पिसा कि अगर यादमी प्लेन में से नहीं कुदा है तो आया कहां से मेरे तरफ मन देख इन भोला था तुझे ठीक है अगर दोने की टटर पटर होई रही है तो मैं एक तीन आप्शन दे देता हूँ एक यह आदमी शायद किसी रॉकेट में से किरा है आप्शन नमबर टू इसे किसी ने पेराशूट में से पेख टिया है एन आप्शन नमबर थ्री शायद किसी प्लेन में इथा यह मगर पार कैसे आगया पता नहीं इसका जवाब मुझे जल्दी से जल्दी चाहिए समझे और अगर जवाब नहीं दिया ना सालों के तो तो कि यंडे की खाल बोलता है देख और एक बात आदे खंटे बाद जब लोगों को इस आदमी की लाश मिली थी तब लाश एक्दम थंडी थी और आफ किचिस और नसे फटी होई थी समझे जल्दी से जल्दी जवाब चाहिए जल्दी से जल्दी वरना चेटी याइडी में से लाता संके इस चित्रोले के सामने अपनी होश्यारी मद दिखाया कर अब चला दिया ना चित्रोले ने चक्कर देखा आपने सब को काम पे लगा दिया आप भी सोचो आदमी किरा कहां से एपिसोर खदा मने पे सही जवाब बताएंगे आप तब तक आज के कहानी तेखो वस झाल장 बस अए्न तेक तेक यू स्कुष्म, कृटत चीक या राफиновा है कुछ और बाता है, क्या मैं बैच सकती? मैं बहुतुरू, मैं किसका वेट कराओ? पता है, इसलिए तुम्हें यहाँ है, मतलब? मतलब भी, कि आप दसका वेट कर रहे हैं, वो मैं ही तो हूँ आप? आप जो स्टील के लिया हैं, वो डील मेरे साथ ही होगा वो, वो पैकेट आप लही है? पर छो चीज मुझे चाहिए, वो आपके पास है नीचे अब आपकी की सारी चीज़े? देखिये, देखिये, मैं इस पर काम कर रहा हूँ लिगे, थोड़ टाइम लगेगा बट मुझे नहीं लगता यह पॉसिबल देखो, हमारे काम में कोई भी चीज आसान नहीं होती और वक्त की कीमत होती अगर वक्त पर काम नहीं हुआ उसकी कीमत नहीं मिलेगी मुझे थोड़ा थोड़ा सा वक्त वार चीज़े दो दिन दो दिन है आपके पास दो दन के अंदर-अंदर मुझे वो सारी चीज़े चाहिए ठीक है, मैं दो दिन में कुछ करता हूँ कुछ? वो... मेरावाला पैकेट यानी दो दिन बात मिलेंगे चल्दे, चीज़े, ज़ाओ कहा हो तुम? कबसे फोन लंगा रही हूँ, फोन क्यों न उड़ा रहे थे? अरे याद, ड्राइब कर रहा हूँ तो एक्टीस थोड़ी दे के लिए फोन उठाके बात नहीं कर सकते थे? मैं थोड़ा बीजी हूँ काम से बाहर जारहा हूँ तुम्हेश फोन करता हूं क्या हुआ, तुम् ठीक हो ना? तुम्हे कुछ भाते हून है। तुम्हें कुछ रहूता हूं हाँ हाँ, मैं ठीक हूँ. मुझे कुछ नहीं हूँ हूँ अच्छा गर कबार हू हूँ देखो मैं काम से बाहर जा रहा हूँ, और मैं अब ये चुप-चुप के जीना नहीं चाहता, हस्तों मैं इस परिशानी कांथ करके ही रहूँगा क्या करने वाले हूँ? बताओ मुझे तुम क्या करने वाले हूँ? हाँ फ्रेडी? सर इन दोनों की मोत हो चुकी अनुराग की गाड़ी में से ये गन मिलिया है फॉरें से लब बीटो ये थेंता है क्या हो यहां पर यहां से अपने दोस के साथ बाइक पर जा रहा था और तभी हम ने देखा कि हमारे सामने से वो आली गाडी शन्ने से नीकल गए हम डर गवड़ा गए यह तक कि वो ट्रैवर को गालिया थक भी दिए पर फिर भी वो Рुखने की नाम ही ने ले रहा है और फिर एकशेलेंट में खुन है sir, मेरे पती का खुळ हुआ है सर इसलिए मैंने आप लगों को हाम भुला है आप ऐसे कैसे कह सकती हैं कि aapके पती का खुन हुआ कुछ महालो में आपको मेरे पति को देराथ धंकी बरे वड़े कॉल साथ ती थिया जो भी ये धंकी बरे फोन कर रहा था, क्या उस नहीं कभी आपके पति को नुक्सान पहुचाने की कुशिश की थी? जी हाँ, sir. Sir, उन्होंने मेरे पती के डेंटल क्लिनिक को भी तेहस्ट कर दिया था, sir. डेंटल क्लिनिक? तो क्या आपकी पती डेंटिस्ट है? जी हाँ, sir, अनुराग बहुत बरे डेंटिस्ट है, sir. थेके, जिस गाड़ी से अक्सिदेंट हो और अगर वो उनकी जान लेना चाहता तो अपनी जान खत्रे में क्यों डालता है? सर वो मुझे नहीं मालूम सर बट लिस आप मेरा विश्वास कीजिए सर मेरे बती अक्सिदें से जस पहले किसी चीज को देख के चिला रहे थे मुबाइल फोन मिला है, पुरा चुटा हुआ है कोई फोन नंबर या मैसेज बगर दिखने रहे कोई बात निया, इसका सेमकाड निकालो, सब डिटेल मिल जाएंगे यस और ये दूसरी लाश्य के बारे में क्या पता हो चला सर, मैंने गाड़ी और आसपास के एरिया चाम मारा, कोई फोन या आईड़ी अगरा नहीं तुटा है अच्छा, गाड़ी के पेपर लोगरा सर, वो भी नहीं ये सर, हाँ और ये जो, अनुराग है, इसकी बाड़ी देखे, इसमें बहुत सारा पून बाहा है, लहु लुआन है और इतना बड़ा एक्सिरेंट हुआ इसके माते पे थोड़ा सा कट है और कहीं ज़्यादा खून दिख नहीं रहा है कड़बढ है हमजी, बहुत बड़ी कड़बढ है और फिर अनुराग को धंकी बड़े फोन भी आ रहे थे पता लगाना पड़ेगा कौन है ये जो अनुराग को धंकी बड़े फोन करता था सवाण के बने वाली की वाइफ ने बताया कि उसके हजबन का खून किया गया है वह सकता है वह सच पर हो भी हो लेकिन खून किया किसने ये लो सरे कार निया के से जबर्दस्टकर मारी है है यह तो सच मोल देर आप लोग यहार हम जूट क्यों बोले गया वाई तो लगता है आपको ये केस ठीक से समझ भी निया रहा हूं यह आदमी अप्ती गाड़ी में जा रहा था और इसे बिल्कुल अंदाजा नहीं था कि रास्ते में को इसका इंतजार कर रहा है और जैसे ही यह वहां पहुचा एक तेज रफ्ता से गाड़ी आई और इसकी गाड़ी को जबर्दस्टकर मारी है मुझे समझाने के लिए आपके पहर छोलू मेरे पैसा सर्वा आपकी बहुत हिसत करता हूँ यह तो क्या बोलता है सारूंकी क्या है क्या है क्या है तो यह तो बैह काम से हाँ यह यह कूनी आपके सामने लेटा हूआ है यह यह उजिए तो निकाई में चैनला आपके इन्ने अंदर हो गया है एक शेरिर के अंदर दो आदमी एक हतरा है साथ, एक रोन को! खुनी सोनिकार! सर, मैं जरने इनने बताँ. सर, इस लाश को खुनी कहते हैं. या कहते है? खुनी. खुनी चाहे लाश पंकर कई भी चिपचाहें, सर. खूनी खूनी ही रहेगा साथ ये खूनी है बेख ले साथ इसको भी हसे रिया और रूले रिया हो गया है साथ ये खूनी नहीं है क्या नहीं ये खूनी नहीं है अरे कार्सु यही चला रहा था ये जब कार में बैदा तभी मरा हुआ था इसका शरी लावा करना चुरू हुआ है तो अक्डन चेने से शुरू हुए सहर इसका मतलब ये है कि ये चार-पाच गेंट तो तेले ही मर चुगा था एक मरा हुआ आदमी कार कैसे चला रहा था तो आप पता करो से आप पहुचिवें डिटेक्टिवा से कुनी कहा है मेरी जेब में एक ये बात रट्टी जा रहा है कुनी कहा है में को निकाएं सर प्लीज आपी बताये ने ये मराव आदमी गाड़ी केसे चला रहा था सर डॉक्टर साब ने हमारा थोड़ा दिमा खाया पर थोड़ा खाया थोड़ा खाया अर दिमा का अलवा बना दिया उसे अजकल तो हर बात में ड्रामा करता हूँ सर जैसे जैसे उनकी उमर बढ़ती जा रही है मला करने की आदत भी बढ़ती जा रही है अलब थोड़ी दिनों में सरकस में दिखाए देगा क्या मालूप सर रहा सर मगर हमारा कर दिया इतने वो टूटे वे फोन मेंसे एक चीज निकाल के दिये सर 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 सालों के सर ने सेडी बेची किसी की आवाज है इसमें? हाँ सर अनुरा को किसी ने फोन पर धंकी दीती और वो धंकी उसने रिकॉर्ड कर बेचीती चलो सुनते चलो सुनते सर सर अब यूरो के स्पीकर्स पर यावाज सुनाए दीती तू जाहे कहीं भी जाके छिपचा मैं तुझे छोड़ने वाला नहीं तू ने जो किया उसकी सजा तुझे जरूर मिलेगी जरूर मिलेगी पुर्वी पुर्वी एक मिलेट ज़र फिर सही चला मैं ऐसा क्या कर दिया अनुराग ने की कोई तू जाहे कहीं भी जाके छिपचा मैं तुझे छोड़ने वाला नहीं तू ने जो किया उसकी सजा तुझे जरूर मिलेगी जरूर मिलेगी जरूर मिलेगी तो यह पिछे घंटे की यवाज आ रही है यही मार खा गया वो हुँ यह नहीं सोचा कि गंटी की आवाज रेकौर्ड हो जाएगी आँ सर और जिस रिदमने बज़ना यह तो नहीं सड़गता तो नहीं के किसी एमन्दिर के गंटी की आवज है पिसी छर्च का है несो इस चर्च को हम टून सकते हैं और अगर इस चर्ज का पता लगा ना, तो आसपास इस आदमी का भी पता लगा सकते हैं। असर अपने घर में ही बैठके ये दंगे रिकॉर्ड की होगी उसने, बार से तो करेगा निए। ड़ए। ज़स गाड़ी उसने टक्कर मारी थी। उस गाड़ी से बी तो हम लोग उसे डूण सकते हैं। सर्ण। हम लोग बहुत पैदग करें सर्ण। किस लिए बही जाता तुम्हें गाड़ी का पता लगाने के लिए ना? अगाडी का पता लग गया है सर। किस की ए गाडी? रोमी जिन चुरा की है उसने पूलीस में रिपोर्ट लिखवाई थी कि उसकी गाडी चुरी हो गई है कोनी ने एक कार चुरा ही अन्रा को मारने के लिए कहां सी चुरी हुई थी कार? शंकर नगर रोड नमबर पांच अरे तुनो, जरा भार रख क्या हो साब? हम लोग C.I.D. से हैं अरे साब, मैंने क्या किया है? मैं तो इमंदारी से अपना धन्दा चलाता हूँ अरे तुमको गरफतार कने निया है, तुमसे कुछ पूछना है सुनो, तुम अपनी दुकान देर रात तक चलाते हो ना? जी साब, रात के दो बज़े तक आपको भुर्जी पाव मिल सकता है तो जरा सोच के बताओ, दो रात पहले पांग सामने तुमने कोई अजीब हरकत देखी जिस पर शक हुआ हो, जैसे कोई गाड़ी चुराने के लिए हाया हो नहीं साब, ऐसा तो कुछ नहीं हुआ था सार यानि की छोड़ी रात को दो बज़े के बाद ही होगी साब इस आदमे को यहां पहले कभी देखा है साब यह मौन है, यह तो सदक इधर दरो गुमता रहता है भीक बांगर अपना गुज़ारा करता है साब साब ये तो किसमत का मारा है बचारा इसे चैनसर है साब मरने या बचारा, मर गया? हाँ, मर गया और इसीने साइद गाली चोरी करने की कोशिच किये अरे साब, यह क्या गाली चुराएगा? इसे तो गाली चुलाने भी नहीं आती होगी. अच्छा, यह मोहन अब रहता कहा था? जोपड़ा तो इकदम खाली है? फुल सन्ना था? जोपड़ी को देकर लगता नहीं, यहां को यह आता जाता भी होगो. एक बद तो पक्की है. खुनी को पहले से पता था, कि मोहन बीमार है. उस पजारे मोहन को उसका समयाने से पहले ही उसको मौत दे दी. और दुनिया को ब्योकूब बनाने के लिए उसने उसकी लाश को गाड़ी में रख दी और उस गाड़ी का एक्सिड़़ा दी है. सर्. एक मटे. एक मटे. यह, चाज़ की घंटी सुनाए दरी है? हाँ, सर्. यह तो बल्कुल वैसी घंटी की आवाज़ा जैसी उस धमकी वाले कॉल में आया था, जो अनुरागो को किया गया था. सर्, मतलब खुनी ने अनुरा को यही आसपास से दमकी का कॉल किया था? अब समझ में आ रहा है. इस पूरे साज़िश में खुनी ने दो चीजों का इस्तमाल किया. एक यह मोहन जो यहां रहता है, और दूसरी वह गाड़ी जो यहां पास से ही चुराए गई थी. और खुनी ने जो फोन कॉल किया था उसमें पीछे चुर्च की घंटी की आवाज आ रही है. मतलब खुनी यही कही आसपास ही रहता है. सर्, यहां पे तो सिर्फ यह एक ही घर दिख रहा है. तो फिर उस खुनी ने कॉल कहा से किया होगा? सर अंदर से तो बहुत बद्बू आ रही है. लगते हैं, यहां पे कुछ हुआ है. सर, भर खाली है, सर. खाली नहीं है, बहुत तेज बद्बू है. जिसे लाशों से आती है. चान मरो. शेया, निकल, पंकाज. अरे, प्रिशर! सर, इसके तो वोग्डिशन बहुत कारा है. सर, लगता है, यह लाशों पहुत दिनों से यहां रख्यों होई है. तंबलिके तलाशीलो. जो, आँ! शर्य, यह लवल्यों में? जू, यहां सबीदे उर्टेर में? किसी का नाम नहीं है, सिर्फ डालिंग, बेबी, आई लव यू लिखा हुआ है नाम लेटर्स, एक काम करें, एल लेटर्स को फिंगर्पृंट और हैंड डाइटिंग अनालिसिस के लिए भेज़ दो, शायद कोई क्लू में जाए लगता कोई आया, खुनी हो सकता है तुम मारे जाओगे, तुम की देने वाला ये लिख कर चला भी गया और किसी ने देखा भी नहीं से, कितने लोग काम करते हैं यहां पाज? सब चार पांच लोग है, कहा थे कि रात में लिख के चला गया, उनके ड्यूटी रहती है उनना ने देखा ही नहीं जबरात को लिख कर चला गया और अनुराग आज मारा गया किसी आज मारा गया है तर पुर्वे क्या है सरी यह देखियो इतना सारा पैसा पुरिज में क्या मिकांस यह तो बॉम बगेर बनाने में कामाता है अब बुश्ट टेंक में मोबाइल अभियेत यह आनुराख इस देंतल प्रैक्टिस के आड में कुछ बड़ी गड़बर कर रहा था जरूर सर हो सकता है अनुराख जिसके लिए काम कर रहा हो उन्हीं लोगने उसे मरवाया हूं हो सकता है सर, आप प्रैडि, यह मोबाइल फोन में बेला है बात्रूम में चुपागे रखाता है, फ्लश्ट टैंक में जिंदे बड़ी अजीब बात है इस फोन में सिर्फ एक ही नंबर है और सिर्फ एक ही मेसेज मेसेज है, तुम्हे यो चाहिए वो मिल जाएगा सामान लेकर उसी जगे पर आ जाना जहां पर हम हमेशा मिलते हैं इसको अनुराग बनके मेसेज करें किया से? करो, अभी पता चल जाएगा हेलो मान तयार है हुँ, तयार है हाँ ठीक है, कल दो वजे मिलते हैं उसी जगे पर आ जाओ ओके एक बात है कि ये सामने वाला जो भी है न उसे पता नहीं कि अनुराग की मौत हो चुकी है आस तो वजे ठीकाने पर मिलो पहले इस ठीकाने का पता करना पड़ेगा सर फिर अगर वहाँ चलके देखते हैं ये अनुराग किससे मिलने वाला था अगर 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 हम लोग तो यहाँ पर एक मर्डर के इन्विस्टिकेशन के लिया थे एक एक एटेएस ओफिसर यहाँ कैसे है कुछ सालों से एक टेरर और्गनाइजेशन का स्लीपर सेल हमारे स्कैनर में कुछी आफ तो पहले अक्टिव हो गया उसी की लीड मिली थी इसलिए मैं यहाँ गया अंदर खुश्बू आ रही है कोई महमान है हाँ हाँ से देखकर तो यह लग रहा है कि मारने के बाद भी इसे शांती नहीं मिली यह कौने पता चाला? नहीं अविधा कुछ पता नहीं चाला, कोई आइड़ीने मिला इदेगे? तो यह प्रेसलिट है? प्रेसलिटी नहीं प्रेसलिट पहनने वाली भी वाही है इसे ही डुणते वह यहां आया था नताशा यह नताशा कौन है? हम एक राणा नाम के दलाल का पीछा कर रहे थे वो यहां के लोकल यूद को अपने टेरर ओगनाइजेशन के लिए रेक्रूट करता था वाइलली जब हमारी उससे मुलाकात हुई कर्मान कितर देख रहे हो? कर्मान कितर देख रहे हो? वो का उठान से ही आएगा चुड़िया गोसले प्रावेए मेरे लफ्त में कितर चको विव़िया कितर बिव़िया कितर देख रहे हो? वाइ़िया ने प्रावेए कितरो फिव़िया कुल मुए! कुल! कुल! पीज़ बढ़े! वो पिज़ पकायर! अब आते पारगने पड़ेगा? हेई! थे! रिडाओ! रिडाओ! बज़को! और इस तरहे वह हमसे अपने जिनदगी से भी आजाद हो गया, लेकिन पीछे चोड़ गया अपना सेलफ़ोन. सेल फोन से कुछ खास मिला तो नहीं क्योंके उसमें एक आटो डिलीट सौफ़एर था सेल फोन अन करते ही सब अच डिलीट हो गया लेकिन उसके आएम आई नंबर और सीरल नंबर से हमें ये पता चला कि वो सेल फोन बेचा कहां से गया था इसके शौप से नताशा के शौप से वहां के लोगों का ये कहना है कि कुछ दिनों से वो वह आई नहीं और आई विटनसेस के मताबएक वो आखरी बार यहां देखी गई थी मतलब नताशा का खून और हमारा ये माटर का केस जुड़ा हुआ है सब शरीया अनुराग का फोन पिछले अपते कहां कहां पे गया था वो सब दिखराया इस मैप में तो यहां है अनुराग का घर अंधेरी में यह यहां पे कांधी वली में उसका क्लिनिक सर हर रोज घर से सीदह क्लिनिक जाता था और क्लिनिक से सिधा करerus सभंवार को, मंगल्वार को, पुद्वार को, तों निकल कर सीथे कांदिवली जाताता है धर अचानक क्या हुगा और अङले दो दिन ये निद व्रसम्पतिवान और शुक्रवार है दोनो दिन नज घर में बैठा रहा उसे अंदजा हुआ होगा कि जान को खत्रा है जान को खत्रा है यह मालूम था फिर भी वह सी आईडी के पास नहीं है नहीं पॉलिस्टेशन गया है आएगा भी कैसे गड़बन काम जो कर रहा था बॉम बननाने का सामान बिच रहा था वो अमारे पास आएगा ही दी पिर शन् अच्छाने है वहां से पल्टी मारे और फिर एदर अदर भूंता रहा था बिल्कुल वही कर रहा था सर जब किसी आद्म के पिछे कोई लगा हो यह फिर उसे शक्ख हो कि कोई उसका पीछा कर रहा हो यहां काडी गुमाना और फिर वहां से वापस गुमा और सीथे अंधेर की तरफ आया सर पर वो अंधेरी में रुका नहीं सर वो आगे बंदरा गया लंबा फ्लैन था उसका और बंदरा से उसने यूटरेन लिया और फिर खार में गया यहां पर और यहां पर उसका फोन करीब तेड़ घंटे तक रुका हुआ वाता सर यहां पर कभी बड़े बड बस घर के पास ही वो एक्सेडेंट वा और मात होगे उसकी सर हमें यहां इस रेस्टॉरंट में अपना अड़ा जमा लेना चाहिए अनुराट के मुबाईल से जो मेसेज भेजा था हमने उस आदमे को आदमी शादी ही आएगा तोन आतता है यह कौन चिलाया मैंने पुता त े तोन आतता है वाँ ठां अजरा था कि अब और एक आदमी है तोन आपको नहीं मालूब खόςर एक इक केस एक स्फोच्स केसift ए August 2001 और मेले तो तूथ देए नहीं नहीं तूथ भी नहीं है नहीं, कोई मजाक नहीं इस आफ नहीं तो को बताने वाले थे पताने वाले थे मदल बताया नहीं नहीं से वह बाफ नहीं है सर canopy सिषरिख में आपने यह आवाज पृदेलwydd आपकी तर अब यह मंन्हाइन्ट्र वैसे सर्थ इतने बड़े डिर्ट्र वॉसकत है भेज बदल कैście किसकी अंधर गुषरे हो है यह फ्रीघ हुवां मेले तो लंदू अमन्गुर एम की टांदाता हैं उर चाते हैं ऌ प्रेतर के लंगूर हो सकतेक्या है येला मतातु लाला है वितलांट, ते थेटी मुली आई? नहीं सर, खेटी मुली नहीं एपो, एटीयस ओपिसर है मेले तो दिली ते पोनाया वितलांट तया तलना है? अरे? वितलांट? मैंने अपने दिल पे तीन बाल थपली माली है एटे, एटे, एटे अपने थफली क्यी मारी थे? थफली नहीं माले ता, तीमाद तले थे थे? अपने आप तलताता है? निमाद ताम तलना ता ये ना? हाँ, नहीं नहीं चलिगा वैसे ये उपसद ये ततब अभब होगे सार अब याद आया मुझे मिया याद थेओ आया था मेरी तन, तन बूर्द्याम है, मुझे फलेदी तो दोली माल दूंदा, उतने मेले तो तोटलेट थिला दी, तोटलेट, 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 इंध्या ओराँ? इंध्या करिप쟁vity、 समघलोippy! ऑन्ने वापे onboard! रहाँ! ःडो braking! अले, शोग्ये, शूट्टी हो गई. मैंने शूट्टी हो गई. आपके शूट्टी होगी, शूट्टी तरह मुझे लेख रहे है. अले, सुच्छूबू, हमादा. तमाल, कमाल. यहाख कर गया, प्रेड़ी. अरे, मापने, मतलब सर, जोकलेट में जहर था. जमीन, हील्यरी. पगड़े. पगड़े, जमीन. पगड़े, पगड़े. रिक्डिए, प्रिक्डिए. पेर पड़ा. रिक्डिए, जिर. रेड़ी, रेड़ी, जरवाटू. जये जीदि, जुम्मझे तुने जेहरवाला चॉकलेट क्यों खेला है? सर ये चॉकलेट में एसीपी साब को देने जा राता लग दे ये एसीपी को क्यों? सर जिनको एक अगादिय एक बया ता सन्हीं मुला था ये चोटले एसीप साब को दे देला और कहना टेंटोरा ने जिए टेंटोरा ये नाम सुना वाल लबता है उसका नाम सुनके तो ये भी खुछ होगे थे सार जोचा था एसीप सार बहुत खुछ होगे शामची देगे शार आप दोगा मेर तुझे साब लेश अरेसीप सार उस टेंटोरा को बहुत दूरों से ढूंड़ है सर अबे फ्रेडी तुने टेंटोरा को वाँ कियो नहीं पकड़ा स्थर्फ मैं एसीप साब को पूछे बिना पूई काम नहीं करता एसीप का जमाच एसीप क्या हुआ पिर आप आगे सार मैं मिल गया नहीं पर मैंने वह चोकलेट खाए आप इने तो कहा था यह चोकलेट एसीप साब को खाएंगे मैं खाऊंगा मैंने असा क्यों किया फिर हिल रख पकड़ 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 यह लेडी व्यूद लेडी कोना इसलिदीए निकल बीदर ज काँल डॉली माल दूना डॉली माल दूना लेडी तुचलेट खाई दबाज तलीदे तरुद यह बताओ तर यहद में थ्यात यह रखिए भृट की बात कररे थे केस में केस हाँ थेट तो सार अम लोग एक रेस्टोरेंट में जाने वाले हैं वहाँ फिल्डिंग लगाएंगे और कोनी का अंतिजार करेंगे ये वितलांथ है थाथ में डीतर अब बजी सिर्ट करिश तो अबंड़ अबद प्रोश्च्ट सब्सक्राइब, ये जुट है श्युक्तर अबंगे तो सब्सक्राइब, फूर्टरियर तो बढ़िध कर दोजीक अबंगे और कर दो बजे बोला था दो बज कर फंपरा मिनिट हो अभी तक तो ऐसा कोई नजर नहीं आ रहा है जिस पर शक हो कहीं ऐसा तो नहीं कि किसी को पहचाग्य वह वापस सली गई हो मुझे तो लगता है अम लोग गलत जगह पहरा दे रहे पर वो कहीं और पर काम निप्टा रहा होगा दीरेज रखो फ्रेड़ी दीरेज कफल मिठा होता है फॉल फॉल तो दिख नहीं रहे यहां पे ब्रेड बटर वगरा दिख रहे एक काम करूं क्या यह खाते काते में पहरा दे सकता हूं कुछ मत खाना काने पर नहीं काम पर द्यान दो सॉरी फ्रेड़ी काने का बश्यों के नहीं है बस इस लड़की का जबड़ा दो जगह से तूता हुआ है यह गुली बुली मारी है क्या हुसे है उसे और गुली नहीं लगी हुई है लड़की की लाश इतनी बुरी तरह से शड़ी हुई थी कि हमें साफ करना पड़ा कंकाल पड़ा हुआ लड़की का मेरे साब में नसर अभी का खुतम आगे जब आप यहाँ पर आएंगे लेब में तब बतावाँ जय सी आएडी ठीक है जबडा टूटा हुआ है आप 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 प्रहन प्रॉद से पिसके दो जब। पुष्टेक, मेरेस लडगी को पेलवी कहिते हैं. कि अक्राइप हैं? कि अक्राइप ग्रिश में घड़ वजुष्टेष नहीं जाले आप रकार वी कि अविर वापनैने मेंची कि अप्राइप एक वड़ा आपकेजिए। कि अच्छे़ रचेश पानों अचेशन अचेशन घट हैं. प्रवाइच्छ! जब रावरे बावा हमें पगड़ाता ही लड़की वहींदे, इसाफ्श्र, इसे लड़की थे? अब सत्कान वाड़से मेंने यही आयो? जर्य अब निकल रहे हैं? प्रवाइच्छ! निकल रहे हैं, निकल रहे हैं! अटिया, प्लीज! प्रवाइच्छ! जर्य, यह लड़की गई कहा? पिक्रान, घवर फारदो, जल्दी! प्रवाइच्छक कहीए । वह थे लड़की प्रवाइच्छक प्रवाइच्छ, हो!! पुद्धार से जाओ. सर, मर चुका है. लड़की खाँ गए? सर, लगता है भागी. सर, लगता है. लगता है, अपना निशान चोड़ कर गए. यदको? यहां ट्रेल यहां खतम होती है. यहां कि यहां से वो किसी गाड़ी में बैट कर बांगी. पाग के जाएगी कहाँ. जखमी है. आसपास के किसी आउस्पिडिल में जाएगी अपना इलाज कराने. सर, मैं आसपास के सभी आउस्पिडिल में इंफाम करता हूँ. अगर ऐसा कोई केस आएगा, तो वह हमें इंफाम कर दीगे. मैं अभी अपने देपार्टमेंट से उस लड़की के बारे में जाने की कोशेश करता हूँ. अगर यह है कोई. तर, वो दिन अप चले गए. चले गए वो दिन? तर, जो चले गए उसे जानी दे. और तु आगे बोल आगे. ऐस, वो दिन अप चले गए जब मुर्दे मुर्दे होते थे. क्या? क्या? मुर्दे अब मुर्दे नहीं रहे? मुर्दे अब जिन्दा हो गए है? यह मुर्दा अब सिरफ मुर्दा नहीं रहा! यह सालों के जब हमी यह मिला तब यह मुर्दाई था, अब यहाँ आने के बाद तुने इसके साथ कुछ और किया हो तो मालूम नहीं अच्छा, तिस आलत मिठा, क्या कर रहा था? मुर्दे जो करते वही कर रहा था, लेटा था पस, लेटा हुआ था? नहीं, इसके पास कुछ, लेटर बेले हमें लेटर क्या हुआ? लेटर? हाँ सर, लेटर मुझे अच्छानो के आद आ गया क्या? मुझे एक लेटर देना था किसको? तारीका को तारीका को? अभी जी, यह क्या हो रहा है? फेडी तुझे तारीका जी को लेटर देने के क्या जरूरत पड़ गी? अरे सर, आप मैंने पूछा जरूरत क्या है? सर, आप ही ने तो दिया था मैंने? आप सर अरे लेकिन वह तो, वह तो दस दिन पहले दिया था ना? सर, दस दिन से जेब में पड़ा है दस दिन से लेटर तो जेब में लेके गुम रहा है? आप सर दस दिन से तुरे पैंड नहीं पड़ी? नहीं सर, पैंड पड़ी थी, मगर लेटर जेब में रहा है कोई बात नहीं सर, अब दे जाता हूँ सर, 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 लेटर में नाख मठ डाली आ प्लीज सर, अब तो नाख डाल दी है कि अब लेटर पढ़ने के लिए मैंडग जैसा मूझ खोला, मूझ फ़रन बन दिल में लगी आग, लेटर दिया एसीप को, लेटर खड़ू उसके हाथ में लेटर पढ़ती एसीप का सीर भण नाया जानम की फटने की पूरी उमीद दिल का हुआ तो था मैं तो हुई मलाई मलाई, इसको हुई खाज, इधर भी मलाई? एसीप के कान में से निकला धुआ, दिमाग का हुआ धाई अरे निकल पड़े, निकल पड़े एसीप, लेटर लेके कोई दिवाट ढूनने जा रहे है क्या सीर मारने के लिए नहीं, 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 सिर मानने का इरादा कैंसल, फिर स्रट का दिमाग, ऐसे क्या लिख दिया अभी जीत ने, हाथ उपर उठा लिए लेटर चेहरे के पांस में आ चुका है, लेटर लेटर फड़ा प्योट दिल पे लगा धक्का, बराती गुलगुला है लेटर का बना हलुआ, अभी जीत कैज पकडने को तयार, ये दिल फेका जमीन पे सालूंगे ने खोली चोच मुर्दे अचाना खूनी बन लेए चड़ गई क्लोरीन सर, मुझे लगता है आपको थोड़ी आराम की जरूरत है मिल गई न उसके साथ? आपके दिमाग पर अशर हो ऐसा ये मुर्दा खतलनाख है, मार डालेगा फबको इसके दो सारे स्कुरू डिले हो गई यार अच्छा, देखो भी अरे, सालूंगे, ये क्या कर रहा है तो? मुर्दा देखो, ये मुर्दा खतरनाख है सब को मार डालेगा, ये देखो ये कंकल तो चमक रहा? ये बॉस इसमें रेडियम गुजगया है रेडियम से मारा गया इसे और इन हड्डियों को कितना भी जमीन के अंदरगार दो हजार दो हजार सालता की हड्डियां ऐसे ही चमकते रहेंगे इसके आप पास जो कुत भी होगा उसे खा जाएंगी रगिया इसे जितनी चल भी हो सके दूर पर जाओ इसके पास जो भी रहेगा ये मात मारा जाएगा अचाओ यह से जल दी चल जाओ अरे लेकिन फिर ये लड़की है कॉन पता कैसे चलेगा तो अब जीत इसकी सारी एंडिया टूट चुकी है इसका डियेमे नहीं हो समता है तो फिर? इसके जबडे की सर्जरी हुई है ये किसी डेंटिस्ट के पास गई है इसके दातों का जैसे ही मैक्स रडेका लूँगा पता चल जाएगा पेर तो हम दातों के डॉक्टर को डूड लेंगे जिसने इसका इलाज किया होगा कि आप चुले ज़वे यहां से जल्दी तुम दोनों का क्या डूंट वरे हमारे पास सपेशल सूट है हम दोनों पहन लेंगे पहन लो जल्दी हम लोग चलते हैं तारिकार अभी जी तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है लगता है कुछ न कुछ तो मिस्स हो रहा है हमसे सर में तो थक गया हूँ इतने इस तारे दातों के डॉक्टरन से फिलके मेरे दात खट्टे हो गए है कुछ पता चला एक मैच मिला है आपने जो दातों का एक्सरी भीजा ता वह मारे रिकॉर्ड से मैच करता है तो आपके रिकॉर्ड से मैच मिला है तो उस पेशेंट का नाम क्या नताशा है नताशा नहीं तो से उस लड़की नाम तो रोस था आप रोस आपके पुझे तरह याद जिस दिन वो अपने ट्रीटमेंट कर नहीं ती उस दिन बहुत अंगामा हुआ था अंगामा कैसा है अरे सर उस दिन बहुत परिशानी वी उस लड़की ज़सा केस तो हमने पहले कभी देखा ही नहीं ऐसा क्या हुआ था उस लड़की को सर उसके दाथ का ट्रीटमेंट नहीं चल रहा था और हमारे उसके दाथ में हाथ लगाते ही उसका पुरा जबड़ा तूट गया सर बहुत खून बहरा था जबड़ा तूट गया गदाथ तो मजबूत होते वही तो सर उसके जबड़ को हमने किसी तरह ओपरेशन के जरीए चोड़ने की कोशिश की लेकिन बहुत परिशानी हुई सर आपने किया ता उसका उपरेशन नहीं सर केस बहुत कॉम्प्लिकेटर था तो हमने एक विजिट यह है है जी हाँ यही है दॉक्टर अंबरा पर हुआ क्या है सर नहीं से कुछ नहीं बस अब सितना बताईए क्या रोज के साथ ऑपरेशन के वग कोई और भी आया था सर उसके साथ उसकी फ्रेंड थी और रोज का बॉइफ्रेंड भी आया था रहूल और और सर रहूल उसक उसके अपरेशन से खुश नहीं था और डॉक्टर अनुराग को ढूडते हुए यहां क्लीनिक भी आया था बहुत गुस्य में था सर अवजीद, लगता है रोज की बॉइफरेट को लगा होगा कि उसकी मौत का जिम्मेदार डॉक्टर अनुराग है और शहद उसी लिए उसने डॉक्टर अनुराग को मार डारा होगा हां सर, राहूल भी यही कह रहा था कि उपरेशन से पहले वो बिल्कुल ठीक थी लेकिन जब से डॉक्टर अनुराग नुराग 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 का उपरेशन किया था तो वो अजीब-जीब सी हरकते करने लगी थी एक बात बताईए यह सू रोज के साथ जो लड़की आ A Tashabhi जिन्दा है, रtonä यह सब जो हो रहा है इसके पीछे नताशा और बोय फ्रेंड, रॉस का बोई फ्रेंड राहूल यह मिले हुए हुए उसार? हाँ, बिल्खुल हो सकता है अभीजी, बिल्खुल हो सकता है इन नताशा और रागुल, क्या इन दोनों के नंबर्स हैं आपके पास? आपके फॉर्म पर होंगे शायद? हाँ सर, यह रहा राउल का फॉन नंबर पर उसका डेटेलिए इसके सारे रेकॉर्ड्स निखालों हुए, अड़े बाई, लैब में आंडेरा क्यो हो? चित्रों में परिया हार, यह बतनासी भी कहा से आगई? सालों के भाग गया क्या? पता चल गया, मैं आने वालो हूँ जुपावाई वे, यह प्यान रख्याए? है, कपड़े पैन्याएं नहीं? जार, कपड़े पैन्याएं, जार? मैंने सिर्फ एक सवाल पुचा था यह आदमी कहां से गिरा अवा निकल गए उसी में? कड़े बदल लिया? सूट पहन रखा है, सूट? मैं? सूट पहन रखा है, सूट लोट लोट क्यो बोले जा रहा है? सर आप क्या बोल रहे हो सर? मैं कहे रहा हूँ सूट पहन रखा है एवे अरे यह च्रकेस के ऊपर वे डियंग यां रेडियम रेडियाम डियाम रे यह भगवान आपकी कोई शब्तो इस बंदियने ठीक-ठीक सुला थेंक्यों रेडियम से मर गई यह रेडियम खाली है किया इसने आप नहीं समझेंगे रहने दो रहने दो है लेने दो नेगो हुआ अरे हम कहांसे गहने देंगे अबैद को शाध्री ने वह थो पूछ विसके वह थे एक बार रहने दो फिर गहने दो यहां का महाहुर ठीक ने आज सार, इसे तो पहले देखा रहा है, तो वही पर था, जहाँ पर आनुरा का एक्सिडेंट हुआ था? हाँ सर, उस एक्सिडेंट का ये आई बीटनेस था, सार, शायद ये कन्फिर्म करने के लिए मौजूद हो, कि अनुराग मरा है या नहीं, और सर, एड्रेस भी वही था, जाविया में रोज की बॉड़ी मेली थी सर, चाह, तो एक बात तो पक्की है, कि वो दुबारा अपने नहीं जाएगा, या अखरी लोकेशन क्या थी उसकी? सर भाहिर पर जानुराग का एक्सिडेंट वाद और उसके बाद उसने अपने फोन बंद कर दिया, पोन बंद कर दिया, उसे फोन रेकॉर्ड से क्या पता चला, आखरी बार मेरा मतलब है फोन बंद होने से पहले उसने सबसे ज्यदा फोन कीजिकी जिया थे, सर यह नमर पर लगातार फोन करया दरसम कोई चोटो है, है कोनी चोटो, सर कार मेकानिक है, چोटो, कार मेकानिक, कार मेकानिक चोटो। सर मैं किसी राहूल को नहीं जानता सर सर मैं इंजनोल के कसम खाड़िया हूं सर मैं सच कह रहा हूं अज़ देख सीधे सीधे बता दे वरना ऐसे ही चमगा डड़ बनके लटका रहेगा तू प्यारी बड़ बाप क्या रही है मेरे बात कुछ समझ में नहीं आ रही है सच कहना उपना दने कुछ नहीं किया नहीं मालू मैं ठीक है इसको बेरो ले चलो अपरका सभाइब लगता है इसकी यादश धीरे धीरे वापस आ रही है वो तो आने यह थी है अबता साब, साब राहूल को मालूम था कि मैं चोड़ी की गाड़ियों का रंग रूप चेंज करके उन्हें बेसता हूँ साब उसने मेरी इसी बात का फादा उठागा मुझे बलैकमिल किया कि मैं उसे एक गाड़ी देदू नहीं तो पुलिस के पास चला जाएगा और साब, साब मैं पुलिस के पास नहीं जाना चाहता था यह अनुराग को मारने की बलाणिंग कैसे कि यह बता उस गाड़ी से कीती साब उस गाड़ी से मतलब दीदी उसके लिए आपको वहाँ चलना पड़ेगा चाल किसे क्या जा रहाता ह। सर दो दो स्टेरिंग विल और रिमोट कंट्रोल से चला रहा है। यह चक्कर है। इसकी वज़े से लाश गाड़ी चला रही थी और अम्रा की कार के साथ जाके बिढ़ गई। साथ मेरे कुछ निख्या ह। जो कुछ किया ह। सरा रहूल निख्या साथ मेंने तो सिर्फ कारी बना के दिति साथ साथ मकानिक आंडमी हूँ। रहूल का मिलेगा? तो ओफिस में तो कोई नियुए? वो मेकानिक ने बोला तो रहूल यही ही आया है। सब बुझे जा रहे को अगे तरह दो किसी की जिंदी के साथ भी खेल सकता है और और कोई उसका कुछ नहीं विगाड सकता इसलिए खून कर दिया उसका बिना ये जाने के रोज की मौट में उसका कोई हाथ नहीं है रोज की मौट रेडियम पॉजनी की वज़े से हुई है समझे तो मैं जानता हूं लेकिन यह मुझे अभी अभी पता चला कैसे नताशा का फोन थोड़ी देर पहले मेरे पास काया नताशा सर यह तो मुझे नहीं पता लेकिन सर उसने का कि रोज की ओफिस की लड़की का ही रो क्यों तो ने लड़की रोज कीब सर अलेशा का है खोजर कीमिकल डाल के सब्सक्राया करती थी और नाटाषय ने ने बताया कि अलेशा रोज से कुच इलिगल ताम कराती ती तिस先 spending स्मॉग सर और उसमें ना सरू कुछ पाकेट्स में ठेके नाकिमिकलष की डब Pill chip Press केमिकल्स, वो रेडियम होगा, तभी रोज रेडियम की चपेट में आ गई, अब अलीशा कहा है? सर, यही तो मैं इससे पूछ रहा हूँ. कहा है अलीशा? सब हमारे कंपेने के मालिक, राजमेर साब ने एक पार्टी दी है, नियो एक के, सब लोग उसी में गया है, अलीशा में भी वहीं गई है. कहा है पार्टी? होटल रिवर किंग में. रिवर किंग? काम विक्रान? नतार्षा होटल रिवर किंग में? नतार्षा और अलीशा दोनों आप है. विक्रांते काम करो तुम होटेल निवर्किंग पहुचो हम लोग भी पहुच रहे हैं वहां कुछ खतर्नाक होने वाला है इसे ही ढूंते वही आया था लटाशा हां मैं यहां पाँच किया हूं नहीं वह अब तक यहां पर नहीं आया है मैं ओनी का वेट कर दियू हम एने कहा ना आपका काम हो जाएगा तो हो जाएगा लगता है वो आगए मैं आपसे बाद में बात करते हूं हेलो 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 नाइस टुसी यू सेम्यो मुझे तो लगा तुम नहीं आपाओगी आना तो थाई सूरज कहा है वो सूरज को कुछ जरूरी काम आ गया तो वो बिजी हो गया और नहीं आपाया चलो अच्छा है तुम तो यही हो चले अंदर चले अंदर चा आयो मुझे यही darauf मुझे, आपाय मुझे यहोड़ा यहाप सेमे, अब नियुके प्रस्वा मुटत तुम माहिने आप्तार् शुन propor कृति है, मुटत चलोब, यहां निरे साथ में है होड़ा, सिर। जाइमा जाइमा पहले, पहले मेरे भाई को छोड़ दूँ. तुम मेरे साथ सौधा नहीं कर सकती. पहले मेरा काम हो जाए, पिर तुम्हारे भाई को भी छोड़ दूँ. मेरा समाथ. यह तो बॉम है. यहां बहुत सारे मासूम लोग हैं. तुम सुब को मारना चाहती हो? हाँ, मरेगे. सब मरेगे. क्या मिलेगा तुम्हें यह सब करके हाँ? सुखू, बर्तिला. वैसे तेरे सवालना बहुत होग है. चल्ड, पीछे मुदू. सूच क्या रही है, मुडो. चल्दी-चल्ड. सुखू, बर्ति-चल्ड. सुखू, बर्ति-चल्ड. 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 सुखू, बर्ति-चल्ड. सुखू, बर्ति-चल्ड. सुखू, बर्ति-चल्ड. बर्ति-चल्ड. सुखू, बर्ति-चल्ड. सुखू, बर्ति-चल्ड. सुखू, बर्ति-चल्ड. सुखू, बर्ति-चल्ड. सुखू, बर्ति-चल्ड. सुखू, बर्ति-चल्ड. झाल झाल सर्फ, नताश रहा है, थर्ड़ फ्रोके बात्रूम में. किसने किया यह सब? कैसे हुआ यह? सिर्फ, वो मेरे भाई को जान से मार देते हैं. इसलिए मुझे यह सब करना बड़ा. देखो नताश शा, जो कुछ भी है जरा साफसाब बताओ. मेरा भाई उन लोगों के कबजे में हैं, जर्फ. किसके कबजे में? अलीशा. अलीशा? यह अलीशा कौन है? क्या करने वाली है वो? वो उसके रखने चैकेट को उतार कर उसमें कुछ लगाया था. वो भी उन सामानों से बना कर जो मैं लेकर आई थी. कह रही थी कि हजारों लोग मरेंगे. इसे सुनकर मैं डर गई. और मैंने उसे रोकने की कोशिश की तो… तो तुरी आलीशा तो स्यूसाइड भूंबरे. हेलो? सूरज? तु चूट गया? क्या? तु उनके चंगुल से फाग गया? तु कहा है? मुझे पता कहा है? मैं तेरी लिए तेरी लिए मदद करने के लिए किसी को भीजती हूँ. मेरा भाई उनके चंगुल से छूट गया, और वो बदलापूर के पास जो पैट्रल पंप है, वहां पे छुपा है. तु चिता मत करो, हम उसे ठूड लेगे, कुछ नहीं हो ने देगे तुमारे भाई को. जाओ जल्दी, ठूड़ो उसे. तु चलो मेरे सार. सर, आवी अलीशा रुटनना बहुत ज़रोरी है, यहां के लोगों को खत्रा हो सकता है. आवी करांथ, तु नहीं कर सकते हैं, अगर अलीशा को पता चला तो बुरे हुटल को उड़ा देगी. पर सर, हम अलीशा तक पहुँचेंगे कैसे? उसे पहचानेंगे कैसे? सर, मुझे लगता है, अलीशा वही है, जो रेस्टोल से भागी थी. हाँ, हो सकती है. और सर, वो अन्राग? वो अपने क्लिनिक में बॉम बनाने का सावान किसी को तेने वाला था? वही होगी सर. पार्किंग लॉट में शूट आउट के बाद से गाइब है. पुर्से पैचानते हैं, डूने लेंगे उसे. काउंड़ाण बिगेंज्स! 59, 58, 57, 57, 56, 55, 55, 55, 55, 55, 56, 52, 51, 50! सर, ये तो लाइट आफ हुरी है, आव उन कुणने को ढूनेंगे कैसे? ढूनना तो पड़ेगा ही! इसको डूड़ने के लिए अंदेरे की जुरती पंकच, साथ? अब जी सब वो देखियो लड़की काले कपड़ों वाली उसके दाथ कैसे चमक रहे है जैसे रेडियम के एक्सपोजर हुआ है बिल्कुल वैसे चमक रहे है जैसे फुरेंसी क्लैब में उस लड़की के दाश की अट्डिया चमक रहे थिया विजीत वही है शिर्याद पुर्वी उस लड़की के दाथ चमक रहे है दबोचलों से यही है फ्रूजड़ को जी जील है थिप तो जूज़ कई जील yब है थिर जील वो ग्रेट जॉब विकान थैंकि शर्ड, यह तो मेरा फर्स था लेकिन आपने इसे कैसे बचा लिया, वम तो फटा था लेकिन किते बस में इसका वैस निकाल गया और वाराभी पाली के इंड़ प्लास्ट वा तो किसी को पुस्त फैंटास्टिक विक्राथ, तुम्हारी बादूरी की वज़े से बहुत बड़ा हाथसा होते हुए रहेगा, हमारी बादूरी से बादूरी से वह भी पकड़े गया वैसे यह कहान शुरू कहां से हुई जरा हमें भी तो सुना है नताशा से उसे शक हो गया था कि हम उसके शॉप से फोन ले जाकर कुछ गलत काम कर रहे और ऐसा क्यों लगा उसे? रोज के मौत के वज़े से नताशा को पता चल गया था कि रोज के मौत एक आक्सिडेंट नहीं बलकि रेडियेशन के वज़े से हुई थी और उसे लगा कि अब अगली बारी उसकी इसलिए वो दर के छुप गई पर? पिर हमने उसके भाई को किडनाब की उस पार्टी में बिना किसी सेक्योरेटी चके जा सकती थी और वह भी बॉम के पाच्स के साथ क्योंकि वह पार्टी के होस्ट और और मेरे कमपणी CEO राजंदर ची की बहुत अच्छी दोस्ती। यह बम बनाने का सामान और रेडियम तुम्हे अनुराग सप्लाइ करता था। और उससे डील करने के लिए तुम उससे होटल में मिलती थी। हमारा यह प्लान था कि हम उस रेडियम को बम में डाले। ताकि वो बम और भी शक्तिशानी बन जाए। और तुम्हारी प्लानिंग की धज्या उड़ गए। रोज की लाश में वो रेडियम एक्सपोस हो गया। और इसलिए तुम पक्ड़ी गए। इतना मततरा ह। क्योंकि बाहर और भी है। जो यह काम कर सकता है। अब जो भी होगा देखा जाएगा। पर एक बात अच्छी तरह से याद रखना अलिशा जी। जो भी हमला करेगा ना। आखेर उसके हाथ आएगी हार। और गले में फासी का फंदा जैसे तुम्हारे गले में होगा। अच्छी तरह से आएगा। हमारे च्छोटे बड़े दोस्ते। चित्रोले सामने हमें पसाने की बहुत कुशिश की थी। लेकिन हमने पता लगा ही लिया। कि वह जो उपर से गिरावा आदमी कहां से गिरा था। वह आदमी प्लेन में से गिरा था। बगर प्लेन के अंदर से नहीं, प्लेन के बाहर से। वह प्लेन एक छोटे एरपोर्ट से आया था। अब शाम के समय, जब अंधेरा था। तब यह आदमी किसी भी तरह से उस एरपोर्ट में गुज गया। और इस प्लेन के लैंडिंग गेर में जाके छूप कया। अब हुआ यह कि जब यह प्लेन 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 चालीस अजार फीट की उचाही पर पहुचा है। तब थंड की वज़े से इस आदमी की मौत होगी। उस उचाही पर टेंपरेचर होता है माइनस 40 डिग्रीज इतनी उचाही पर हवा का प्रेशर भी कम होता है। और हमारी नसे फट जाती है। जब यह प्लेन लैंडिंग के लिए दूसरे एरपोर्ट के खरीब पहुचा। तो अलगबख 6-7 किलोमेटर की दूरी पर पाइलट ने उस प्लेन का लैंडिंग गियर खोल दिया। अब जैसे ही प्लेन का लैंडिंग गियर मतलब वील्स पई है बाहर आये। उसके अंदर छुपी हुई लाश ताड करके नीचे गिर गई। और नीचे लोगों को मिलगी फिर मिलते हैं। बाइ।